और में तो हमारे देश के अंदर जो हिंदू में एक जागरण तो हुआ है यही वज़ा है कि अब सार्जली रूप से जो चीजें गलत होती है उसको लेकर के आवाज उठाई जाती है ऐसे को इक मित्र में आपको विज्विडियो में और दिखाना चाहता है उद्रकंड के गड़वाल का बता है इसको चैकरतए जांकारी मिलती है कि इसने अमितर रावत के नामसे एक प्रोफाइल बनाई वही है और वो किस-किस तरह एक कांड कर रहा था जवरदफ वीटियो है मित्रो पूरा वीडियो देखेगा फिर आगे आप समय इसी विशेप पर एक बहुत ही महत्पूर्ण बात करूँगा कि आखिर ये जो यूनिसेक्स सैलोन चल रहे है इसमें क्या-क्या कांड हो रहे है देखिए ज़रा एक नट सुनो तिर नाम क्या है? साहील इदर है ये साहील है यहाँ पर ये चलाता है यूनिसेक्स सैलोन कहा है? बग्त न, एनाइटी गेट के सामने इसने एक Facebook आइडी बना रखी है, किस नाम से बना रखी है? ये कौन है? ये मेरी आइडी नहीं है, सिस्पहर मेरे जो है ना, इसने fake account बनाया है. अपना phone निकाल. यह अमित रावत नाम से और इसने जो है कम से कम इतनी लड़कियों के इसने फ्रेंट रिकर्स बेजी हुए है खोल इसमें फेस्बुक यह कब करें डिलीट सर मेरे फॉन में बनाई नहीं है दूसरा फेस्बुक खोल इसने इसने जो है यह फेस्बुक आइड़ी बना रखिया अमित रावत की नाम से यह देखिये इसने मैं यह लड़कियों के फोटो नहीं दिखा रहा हूं इसने दो सोंको यह भेजा हुआ है और अब इसने एक फिर फेस्बुक की ये चेंज करिए तो ने रिपोर्ट करिए अगर तेरे आईडी ये है कोई तो बता तेरी फेस्बुक की तो तुझे कब पता चलिए था कि तुने फेस्बुक आईडी बना रखी ऐसी मैंने इसको लॉग आउट करके मुझे दूसरा फेस साहिल सलमानी और यह लोंग आउट कर दिया है अब अब फेस्बुक निकाल इस पर दूसरे यह देखें यह हो क्या रहा है यहां पर आकर के हिंदु लड़कियों को फसाने का यही काम है इसने अमित रावत नाम से जो है यह फेस्बुक आप तो मैं पुलिस को कहूंगा और इ करो अमित रावत पे लोग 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 इन करो इसा है इसने देखो यह कितने परसिनल आईडी और विडियो में आगे पढ़ने से पहले आप से एक अनुरौध है यह हमारा बार्पोड है आप हमारा वीडियो देखते हैं आप हमारी पत्तकार्दा को पसंद करते हैं तो इस पर आप वाट्सप धियां में कर सकतें मितर आ डॉh आपको जान कर रहानी कि योनि सेक्स चल रहे हैं बहुत सारे इसमें अकसर होता यह कि जो भारबर होते हैं जो नौटे हो जायधे noises के होते हैं और जो उसमें जो प्रूटि पाड़ निकीवीं सेक्स होते हैं तो उसम कि पैसा कमाने के लिए तो वहां पर बहुत लोग जिहाद चल रहा है हिंदू लड़कियां होती हैं उनको आराम से फसाल लेते हैं जिहादी अवलोग जिहाद करते हैं तो यूनी सेक्स सैलून भी एक लव जिहाद का बड़ा अड़ा बन चुका है जिसके बारे में लोग की नथे नहीं जा रही है मैंने इस पर इस तरह से बात की कि मेरे कुछ ऐसे पर्चित लोग निकले हैं जो यूनी सेक्स सैलून चलाते हैं उन्होंने ये बात मुझे बताई कैसा हो रहा है अब उनकेサा समस्चा ये है कि उनके पास कोई विकल्प नहीं ज्याद तर उनकी ज्य मुसलिम जो मर्द होते हैं घर में वो अपने और तों की हिवाज़त करते हैं किस तरह से और कहीं निकलने देती हैं इसाथ बाहर निकलती हैं उमके कमाई आउरत का धन खाने में तुनको बड़ा अनन्द आता है लेकिन इसके दुश्परिणाम भोगने पड़ेंगे समाज को खेर इस पर आपकी क्या विचार आपकी क्या राय है इसको भी जरा आप और हमें आप और विस्तार से बारें बताईएगा अगर यूनिसेक्स सेलोन को लेकर कि आपके आस पास पर ऐसी घटना होई हो या आपने कुछ देखा हो तो इसको भी आप जरूर में शेयर कीजेगा अब कमेंट्स कीजेगा इस पर नमस्कार धन्यवाद